जो हमारा नया इंस्टाग्राम हैंडल है उसका लिंक नीचे है, Telegram का लिंक नीचे है डिस्क्रिप्शन में, आप जाओ उनको फॉलो कर लो। तो छोटी छोटी अपडेट है ना, आपको वीडियो यहाँ पे यूट्यूब पे नहीं मिलेगी, वो सब छोटी छोटी अपडेट क्या है आपको इंस्टाग्राम Telegram पे मिलेगी, उनको फॉलो कर लो। और यूट्यूब का जो नया चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कर लो, और जो ये हमारा चैनल है इसको भी सब्सक्राइब करके रखो। तो चलो देख लेते हैं एक बार वीडियो में क्या है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashish Tomar. आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है, एक नहीं है दो दो है, दो कंट्रीज है, Lithuania एंड Croatia. जो भी स्किल मैं आपको बताऊंगा, अगर आप लोगों की मैच कर रही है वो स्किल, तो आप लोग इसमें एलिजिबल है, इसमें प्रोसेस कर सकते हैं वर्क परमिट। वर्क परमिट रहेगा एक साल के लिए। अकोमोडेशन, ट्रांसपोर्टेशन, फूड, ये सब चीजें कंपनी आपको प्रोवाइड करा के देगी। जो आपका वीजा का खर्च होगा वो भी कंपनी आपको करा के देगी। Lithuania में तकरीबन आपको तीन साढ़े तीन महीने का टाइम लग सकता है, हो सकता है ढाई महीने में काम खत्म हो जाए। जो Croatia में है उसमें टाइम लिमिट तकरीबन चार साढ़े चार महीने की लग सकती है, उससे पहले भी काम खत्म हो सकता है। अब इसमें मैं आपको स्किल बता देता हूं कि स्किल कौन कौन सी है। इसमें सबसे पहले तो आप ट्रक ड्राइवर है या टैक्सी ड्राइवर है, then cook, cell से रिलेटेड आप काम जानते हो, बेकरी से रिलेटेड काम जानते हो, आप टेलर का काम जानते हो, दर्जी वगैरह, वेल्डर है आप, इलेक्ट्रीशियन है, ठीक है, या फिटर है, इससे रिलेटेड काम जानते हो, या फिर आप हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड काम जानते हो, लेकिन इसमें आपको एक्सपीरियंस चाहिए, किसी फार्म में आपने काम किया हो या किसी कोल्ड स्टोरेज में काम किया हो, तो उनका एक्सपीरियंस इसमें मस्त चाहिए। एक्सपीरियंस में सभी मस्त चाहिए, लेकिन जो टेक्निकल से रिलेटेड है, ठीक है, उनका अगर सर्टिफिकेट है, एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी काम चलेगा, या जिनके पास में एक्सपीरियंस है सर्टिफिकेट नहीं है तो भी हो जाएगा। अब इसमें हम क्राइटेरिया देख लेते हैं। एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, मैक्सिमम 55 इयर्स तक है। जो टेक्निकल वाले हैं वो 55 इयर्स तक है, जो ड्राइवर है वो 49 इयर्स तक रहेंगे इसमें। बाकी जो सेल्स वगैरह से रिलेटेड है या बेकरी से रिलेटेड है वो 45 इयर्स तक रहेंगे। ये चीज़ आप ध्यान रखना है इसमें। अगर हम इसमें बात करें तो सैलरी क्या रहेगी, सैलरी इसमें हम बात कर लेते हैं इंडिया के हिसाब से मैं बता देता हूँ, सेवेंटी एट्टी थाउजेंड से लगा के और मैक्सिमम इसमें जाएगी एक लाख दस हज़ार और एक लाख पंद्रह हज़ार, बस मैक्सिमम इतनी है। अगर आपको लग रहा है कि आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी है तो आप अपने डॉक्यूमेंट्स हमारे पास में भेज सकते हैं। सबसे अच्छा क्या है Lithuania में, सक्सेस रेट बहुत हाई रहता है। दूसरा क्या है कि आपको पाँच साल बाद आपकी एलिजिबिलिटी बन जाती है। उसमें क्राइटेरिया होता है, वो इतना क्राइटेरिया कुछ ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है कि उसको पूरा करने में आपको दिक्कत आएगी। पाँच साल जहाँ आपको हो जाती है, अपनी पीआर अप्लाई कर सकते हो उसमें। सेम Croatia में भी ऐसा है। Croatia जनवरी 2023 से पहले ये शेंगन का पार्ट नहीं था, लेकिन अभी जनवरी से अभी शेंगन का पार्ट है। तो इसमें सबसे अच्छा क्या है ना आप लोगों के लिए कि आपके पास में Lithuania का चाहे वर्क परमिट है, चाहे आपके पास में Croatia का वर्क परमिट है, और आपकी एलिजिबिलिटी बनती है अदर कंट्री के लिए भी, आप वहाँ पे जाके घूम सकते हो आराम से, ठीक है। तो आप एलिजिबल हो उस चीज़ के लिए। अब इसमें बात कर ले रहे हैं डॉक्यूमेंट्स की कि डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए। आपके पासपोर्ट की कॉपी चाहिए, फ्रंट और बैक की, और कम से कम एक साल की उसमें वैलिडिटी होनी चाहिए। आपका passport size photo white background के साथ में क्लैरिटी एकदम अच्छी होनी चाहिए। देन एजुकेशन सर्टिफिकेट या टेक्निकल सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस आप मेंशन करना अपने सीवी में, सीवी अपडेटेड होना चाहिए, यूरोपियन फॉर्मेट में होना चाहिए। और अगर आप किसी से बनवा के नहीं भेज सकते हो, किसी भी फॉर्मेट में आप हमें बना के भेज देना। जो भी हमारे थ्रू प्रोसेस करेगा उसका सीवी का अलग से कोई चार्ज नहीं करते हम लोग, उसी में से प्रोसेस कर देंगे आप लोगों का। इसके अलावा आपकी जो फैमिली डिटेल से related Aadhaar card, PAN card, ये सब चीज़ें आप हमें भेज देना। अब बात करते हैं इसमें जब आप वहाँ पे पहुंच जाते हो उसके बाद में अगर आपको अपनी फैमिली बुलानी है तो उनको कैसे बुला सकते हैं। देखिए Lithuania में रीयूनिफिकेशन वीज़ा होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो आपकी फैमिली है आपके साथ तब तक रह सकती है जब तक आपका वीज़ा की वैलिडिटी होती है। तो ऐसा नहीं है कि भाई दो महीने के लिए या तीन महीने के लिए, छः महीने के फिर उनको वापस जाना पड़ेगा। एक बार आगे जब तक आपका वीज़ा चल रहा है तो उनका भी वीज़ा चलेगा, और जब आपका वीज़ा रिन्यू होता है, कंपनी रिन्यू करती है, उससे पहले फिर आपको फैमिली में जितने मेंबर है उनका सबका मेडिकल करा के और रीयूनिफिकेशन को, उसको वीज़ा को आपको रीअप्लाई करना है, यानी कि उसको क्या करना है, इसको रिन्यू कराना है। तो इसमें फ़ायदा क्या रहेगा, चाहे आप Croatia में रह रहे हो, Croatia में आपकी जॉब है, या आप Lithuania में रह रहे हो, Lithuania में जॉब है, तो इसमें क्या कर सकते हैं कि रीयूनिफिकेशन होता है Lithuania में, उसको आप फैमिली के लिए उस वीज़ा को ले सकते हो, फैमिली साथ रहेगी। और Croatia में भी फैमिली डिपेंडिंग वीज़ा होता है, उसको भी आप निकलवा सकते हो और फैमिली को अपने साथ में रख सकते हो जब तक आपके वीज़ा की वैलिडिटी है, उनके वीज़ा की भी वैलिडिटी इसमें रहेगी। तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये भी आपको रहेगा इसमें। बाकी Lithuania Croatia से रिलेटेड अगर कुछ भी आपको क्वेरी है, नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कीजिए, ऑफिस विजिट कीजिए, स्टाफ से मिलिए, जो आपकी क्वेरी रहेगी उनका सॉल्यूशन आपको स्टाफ दे देगा। इसके अलावा अगर आप चाह रहे हैं कि डायरेक्ट मुझसे मिलना तो अपॉइंटमेंट आप लेके फिक्स कर लीजिए, क्योंकि मैं मोस्टली ऑफिस में नहीं रहता हूँ, जब अपॉइंटमेंट होता है तभी होता है। अगर मेरी अवेलेबिलिटी होगी तो स्टाफ आपको हाँ करेगा, अगर मेरी अवेलेबिलिटी नहीं होगी ऑफिस में तो आपको मना कर देंगे कि सर ऑफिस में नहीं है। वैसे स्टाफ को हर चीज़ के बारे में पता है, हर प्रोग्राम के बारे में पता है, कहाँ का क्या प्रोग्राम चल रहा है, क्या work visa, each and everything, वो सब कुछ आपको बता देंगे। कुछ भी क्वेरी के लिए नीचे दिए गए नंबर और ईमेल आईडी का आप इस्तेमाल कर सकते हो, इन पे कांटेक्ट कर सकते हो, अपने डॉक्यूमेंट्स भेज सकते हो। और फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखो, ख्याल रखो, चैनल को सब्सक्राइब करते हो रहो, वीडियो को लाइक करते रहो। तो चलो दोस्त, इसी के साथ में जय हिंद।